अगर आप एक ऐसी एरिया या फिर आप एक ऐसी जगह पर रहते हैं जहां पर जो है बहुत ही ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी कट हो जाता है, पावर कट का प्रॉब्लम आपको फेस करना पड़ता है, और अगर आप एक स्टूडेंट हैं और रात के टाइम पे अगर ऐसा हो जाता है तो फिर ये जो है आपकी पढ़ाई में भी बहुत ही ज़्यादा दिक्कत लाता है। तो इसी प्रॉब्लम को दूर करने के लिए आज की इस वीडियो पर मैं आप सभी को एक ऐसी बल्ब के बारे में बताऊंगा, एक ऐसी LED Bulb के बारे में बताऊंगा जो कि अगर आपके घर में पावर कट हो जाता है तो भी ये जो LED Bulb है ये ऑटोमेटिकली जलेगा और इसके लिए आपको एक्स्ट्रा इलेक्ट्रिसिटी भी खर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। इसके लिए आपको जो इन्वर्टर भी नहीं लेना पड़ेगा। अगर आप एक इन्वर्टर अफोर्ड नहीं कर सकते तो भी आप जो इस बल्ब को अफोर्ड कर सकते हैं, जो कि आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प करने वाला है रात के टाइम पे अगर आप एक स्टूडेंट है। तो आज की इस वीडियो पर मैं आप सभी को बताऊंगा ऐसी तीन इन्वर्टर बल्ब के बारे में, तीन inverter LED Bulb के बारे में जो कि आपको अमेजन पर मिल जाएगा। और ये inverter LED Bulb किस तरह से काम करते हैं, इसको लेने का क्या-क्या फ़ायदा है, इन सब चीज़ों के बारे में भी बताऊंगा इस वीडियो पर। अगर आप ये सब कुछ जानना चाहते हैं तो फिर आप आज की इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। उसके पहले आप इस वीडियो को एक लाइक करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर क्लिक करें। तो यहाँ पर सबसे पहले बात कर लेते हैं ये जो inverter LED Bulb है ये किस तरह से काम करते हैं। इसके बाद मैं आप सभी को बताऊंगा कुछ ऐसे तीन best inverter LED bulb के बारे में जो कि आपको अमेजन पर मिल जाएगा। आप अमेजन पर जाके जो है इनमें से किसी भी एक बल्ब को खरीद सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं inverter LED Bulb किस तरह से काम करता है। तो ये जो inverter LED Bulb होता है ये नॉर्मल LED Bulb की तरह ही होता है। आप जैसे नॉर्मल LED Bulb को अपना जो होल्डर होता है जिस पर आप लाइट को लगाते हैं वहां पर आप इसको फिट कर देंगे। ये जो inverter LED Bulb होता है इसमें एक लिथियम आयन बैटरी लगा हुआ रहता है। कुछ बल्ब में ये 2000 mAh का होता है, कुछ कुछ बल्ब में ये इससे भी ज़्यादा होता है, कुछ बल्ब में यहाँ पर 3000 mAh का भी बैटरी लगा हुआ रहता है। अब जिसमें mAh ज़्यादा होगा बैटरी का वो बल्ब जो है आपको ज़्यादा बैकअप दे पाएगा, ये सिंपल बात है। तो यहाँ पर क्या होता है, ये जो inverter LED Bulb है इसको जो है आपको मैनुअली चार्ज करना भी नहीं पड़ेगा। जब भी आप इसको होल्डर पे दे देंगे ये ऑटोमेटिकली आपका जो इलेक्ट्रिसिटी है उसी में ये चार्ज हो जाएगा। और जब यहाँ पर आपका पावर कट हो जाएगा तो ये जो ऑटोमेटिकली ये जो बल्ब है ये जल भी जाएगा अगर जब भी आप यहाँ पर स्विच को ऑन करेंगे, क्योंकि ये जो है ऑटोमेटिकली चार्ज होता है और जब भी आप स्विच को ऑन करेंगे तो फिर ये जल भी जाएगा। आपको और मैनुअली कुछ भी नहीं करना पड़ेगा, ये टोटली ऑटोमेटिक है। और ये जो inverter LED Bulb है ये अफोर्डेबल प्राइस के साथ भी आता है, अंडर 400 में भी आपको मिल जाएगा अमेजन पर। और ऐसे ही कुछ बल्ब के बारे में अभी मैं आप सभी को बताऊंगा जो कि अमेजन पर आपको मिल जाएगा inverter LED bulb अंडर 400 में। सबसे पहला जो inverter LED Bulb है जो कि आपको अमेजन पर मिल जाएगा अंडर 400 में, वो है Gesto का 9 वाट का inverter LED Bulb. ये जो inverter LED Bulb है इसमें जो है इनबिल्ट आपको 2200 mAh का बैटरी मिल जाता है। और ये जो बल्ब है ये चार्ज होने में 4 से 5 घंटा आपका ले सकता है। आपको पता भी नहीं चलेगा कि ये जो बल्ब है कब चार्ज हो रहा है। और ये चार्ज होने के बाद जब भी पावर कट हो जाएगा एंड then अगर आप इस बल्ब को यूज़ करते हैं तो ये जो बल्ब है आपको पाँच से छः घंटे तक का बैकअप ईजिली दे सकते हैं। तो Gesto का नाइन वाट का Inverter LED Bulb है जो कि अंडर 400 में आता है और इस बल्ब की जो बाइंग लिंक है वो मैं आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दे दिया है, आप जाके यहाँ से भी ले सकते हैं अमेज़न से। इसके बाद दूसरे नंबर पर जो आता है वो विप्रो का है नाइन वाट का Inverter LED Bulb और ये जो बल्ब है इसमें भी जो है इनबिल्ट आपको 2200 mAh का बैटरी मिल जाएगा और ये भी जो बल्ब है ये आपको चार से पाँच घंटे का बैकअप ईजिली दे सकते हैं पावर कट हो जाने के बाद भी। और ये जो बल्ब है ये भी आता है अंडर 400 में। अगर आप इसको भी लेना चाहते हैं तो इस प्रोडक्ट का भी जो बाइंग लिंक है वो मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर डाल दूंगा, आप जाके वहां से खरीद सकते हैं। और इसके बाद जो लास्ट Inverter LED Bulb होता है वो होता है Halonix का नाइन वाट का Inverter LED Bulb और ये भी जो बल्ब है ये भी आपको चार से पाँच घंटे तक का जो बैकअप है ईजिली दे देगा। तो ये था तीन Inverter LED Bulb और इन तीनों Inverter LED Bulb का जो बाइंग लिंक है वो मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर डाल दूंगा, आप इनमें से किसी भी एक बल्ब को परचेस कर सकते हैं अगर आपको इनमें से किसी भी एक बल्ब का ज़रूरत है तो। तो ये था Inverter LED Bulb और Inverter LED Bulb किस तरह से काम करते हैं, best inverter LED Bulb कौन सा कौन सा है, ये सब कुछ चीज़ों के बारे में आज की इस वीडियो पर मैंने आप सभी को बता दिया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को एक लाइक करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर क्लिक करें ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस और भी देखने के लिए। मिलता हूं मैं आप सभी से किसी दूसरे वीडियो पर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।